आज के समय में लगातार बढ़ रही प्रतिस्पर्धा से जहां युवाओं के बीच आगे आने की होड़ मची हुई है, तो वहीं आगे बढ़ने की इस होड़ में युवा डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। इतना ही नहीं, अब छोटे बच्चे भी डिप्रेशन की चपेट में आने लगे हैं। ऐसे में Himachal Pradesh के जिला कुल्लू में अब डिप्रेशन का शिकार युवा अब स्कूलों में युवाओं को डिप्रेशन से बाहर निकलने के तरीकों से अवगत करवा रहा है। जिला कुल्लू का रहने वाला युवक ऋषि आहूजा खुद इस समस्या से जूझ चुका है। अब उसने निर्णय लिया है कि कोई भी स्कूली छात्र डिप्रेशन में ना डूबे। ऐसे में अब उन्होंने जिला कुल्लू के विभिन्न स्कूलों में जाकर काउंसलिंग देने का निर्णय लिया है।
आज मैंने अपना कैंपेन शुरू किया है जिसका नाम मैंने रखा है हीलिंग माइंड कैंपेन। तो इस कैंपेन में मैंने <clears throat> एक अवेयरनेस प्रोग्राम स्टार्ट किया है जिसमें मैं बच्चों को, मतलब टीनेजर्स को अवेयर करूं, जिससे जो राइजिंग सुसाइड्स केस बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से डिप्रेशन हो रहा है और बच्चों को Mental Health से मतलब इतना ज़्यादा झेलना पड़ रहा है, तो उनके वहाँ कोई बात करने के लिए नहीं है। तो that's why I thought कि मुझे कुछ ऐसा इनिशिएटिव लेना चाहिए। Well, if you talk about the motive, तो मुझे जो मोटिवेशन मिली, मैं खुद इस चीज़ से गुजर चुका हूँ। I have been a victim for like 3 years now. 3 साल से मैं भी डिप्रेशन में हूँ, मुझे भी काफ़ी प्रॉब्लम्स हुई, मेरे पास भी कोई बात करने वाला नहीं था। बट अब मैं जब इन चीज़ों से निकल चुका हूँ तो I want everyone to help, like I want to help everyone who is going through this. मैं नहीं चाहता जो मैं जिस चीज़ से मैं गुजरा उससे बाकी लोग भी गुजरे। तो इसीलिए मैंने ये कैंपेन स्टार्ट किया और अब मैं पूरे स्कूल्स में टारगेट करूँगा, पूरे कुल्लू के स्कूल्स। उसके बाद मैं इसको स्टेट लेवल पे ले जाने की कोशिश करूँगा और हो पाए तो इसको मैं नेशनल लेवल पे भी ले जाऊँगा, क्योंकि Mental Health एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में लोग खुल के बात नहीं कर पाते, क्योंकि वो लोग सोचते हैं क्या डिप्रेशन, कुछ नहीं होता है। बट आज की डेट में Mental Health एक बहुत सीरियस इशू है जिसको लोग लाइटली लेते हैं। ज़्यादातर तो टीनेजर्स में है ये प्रॉब्लम, because teenager एक ऐसा अनसेटलिंग टाइम होता है जहाँ पर आपको हाई स्कूल में जाके काफ़ी लोगों से बात करनी पड़ती है। कुछ लोग आपको गलत कमेंट्स भी करते हैं, आपको बुली करते हैं, तो वो चीज़ें आपको नेगेटिवली इफेक्ट करती है और कुछ लोग उसके बारे में सोचने लग जाते हैं, जिससे काफ़ी हद तक Mental Health इफेक्ट होती है। और साथ में अगर आप स्कूल में हो, you have your exams, all these things, तो जब मतलब एग्ज़ाम भी देंगे आप लोग तो मान लो मार्क्स कम आए, उसमें भी काफ़ी लोग डिप्रेस्ड हो जाते हैं कि उनके पुअर एकेडमिक्स है। मैंने काफ़ी कुछ सोच के रखा है। मैंने अभी अपना मतलब जैसे आप बोल रहे हो कि टेक्नोलॉजी का ज़माना है, मैंने अपने <clears throat> internet पे काफ़ी सारी पेजेस खोली है। मैं Website भी बनाऊंगा। अभी फ़िलहाल मैंने इंस्टाग्राम पेज खोला है जहाँ पे मैं रोज़ के रोज़ वीडियोज़ अपलोड करते रहूँगा, कुछ एनिमेशंस अपलोड करते रहूँगा, जिससे कुछ लोगों को मोटिवेशन मिले और जो पॉजिटिव थॉट्स और पॉजिटिव वाइब स्प्रेड करे।
मेरी जर्नी बहुत डिफ़िकल्ट थी। एक साल तक तो मुझे कुछ पता नहीं था कि मैं क्या कर रहा था, मैं क्या हूँ। बट आफ्टर that एक पॉइंट आया when I try to take my life। उसके बाद मैंने सोचा नहीं, this is not the thing, I need to change। उसके बाद मैंने अपने आप को मोटिवेट किया, I started loving myself। मैंने अपने आप को प्यार किया, मैंने अपने आप से प्यार किया। उसके बाद मैं उन चीज़ों में इन्वॉल्व होने लग गया जो मेरे को खुशी देती थी। जैसे मैं डांस करने लग गया, मैं ड्राइंग करने लग गया, मैं गाना गाने लग गया और मैं ड्राइंग करने लग गया। तो जिस चीज़ों से मुझे अच्छा लगने लगा, मैंने वो चीज़ों में अपने आप को इतना इंडल्ज किया और I think कहीं ना कहीं उस चीज़ ने मुझे काफ़ी हेल्प किया।
Ujjwal Himachal के लिए Kullu से मनीष ठाकुर की रिपोर्ट।
बुढ़ामल ज्वेलर्स पालमपुर, भरोसा उम्र भर का।